हेलो, नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि कपास में खरपतवारों का नियंत्रण कैसे करें जिससे कपास की फसल में खरपतवारों का नियंत्रण हो जाए, जिससे कि हमें कम खर्च व कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो, जिससे कि हमें एक अच्छी इनकम प्राप्त हो। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर व indiantechnicalfarming चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करते हैं RASI 650 वैरायटी की। ये भी, भी बहुत बढ़िया वैरायटी है। राशि सीड कंपनी की इस वैरायटी को किसानों को अच्छी प्रतिक्रिया मिली है। यह वैरायटी बहुत अच्छा उत्पादन देती है। इसका पौधा अच्छी ऊंचाई का होता है। यह वैरायटी लीफ कर्ल वायरस के प्रति सहनशील है। रस चूसने वाले कीटों के प्रति भी सहनशील है। बॉल बड़ी होती है। यह किस्म हल्की ज़मीन के लिए भी उपयुक्त है। इस वैरायटी की बिजाई के 25 से 30 दिन बाद खेत में खरपतवार उगना शुरू हो जाते हैं। हमें अच्छी पैदावार के लिए खर, इन खरपतवारों का नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये खेत में पोषक तत्वों तथा पानी को सोखकर फसलों को हानि पहुंचाते हैं, इसलिए इनका नियंत्रण बहुत ज़रूरी है। कपास की अच्छी पैदावार के लिए करें खरपतवार नियंत्रण। खरपतवार फसल के काम आने वाले पोषक तत्वों तथा पानी को सोखकर फसल को बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाते हैं, इसलिए हमें खरपतवारों का नियंत्रण बहुत ज़रूरी है, जिससे फसल की पैदावार बढ़ जाए। खरीफ की फसलों में कपास मुख्य नकदी की फसल है। पिछले वर्षों में देश के किसानों ने बड़ी संख्या में कपास की फसल की तरफ रुझान किया है तथा वर्तमान में देश में करीब कई लाख हेक्टेयर में बीटी कपास cotton की खेती की जाती है। बीटी कपास में लाइन से लाइन व पौधे से पौधे का फासला ज़्यादा होने के कारण इसमें खरपतवार बहुत ज़्यादा संख्या में उग जाते हैं, जो फसल को भारी नुकसान पहुंचाते हैं। इसलिए हमें कपास की अच्छी पैदावार लेने के लिए खरपतवार का नियंत्रण बहुत ज़रूरी है। खरपतवार फसल के काम आने वाले पोषक तत्वों तथा पानी को सोखकर फसल को बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाते हैं तथा इसके साथ साथ खरपतवार कई तरह के कीटों को जैसे मिलीबग, सुंडी, सफ़ेद मक्खी को बहुत ज़्यादा बढ़ावा देते हैं, जो कि फसल को भारी संख्या में नुकसान पहुंचाते हैं। किसान यदि खरपतवार का समय से नियंत्रण कर ले तो खेत में कीड़े लगने की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है।
कपास में मुख्य रूप से सावक, मकड़ा, चौलाई, पलपोटन, हिरणखुरी जैसे बहुत ज़्यादा खरपतवार उग जाते हैं। सबसे ज़्यादा नुकसान मोथा, साठी, मकड़ा आदि खरपतवार करते हैं, इसलिए इन्हें समय से नियंत्रण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खरपतवार का नियंत्रण। खरपतवार की रोकथाम के लिए हम खरपतवारों का नियंत्रण करते हैं। ये खरपतवारों का नियंत्रण हम कसौले की सहायता से भी कर सकते हैं या त्रिफाड़ी की सहायता से कर सकते हैं या ट्रैक्टर कल्टीवेटर की सहायता से भी हम कर सकते हैं या फिर रासायनिक दवाओं का इस्तेमाल से भी हम खरपतवारों का नियंत्रण कर सकते हैं। खरपतवार की रोकथाम। खरपतवार की रोकथाम हम बिजाई के समय भी कर सकते हैं। खरपतवार की रोकथाम के लिए कपास की फसल में बिजाई के 20 से 25 दिन बाद सूखी गुड़ाई तथा पानी लगाने के बाद दूसरी गुड़ाई कर दे ताकि खरपतवार काफ़ी हद तक नियंत्रण हो जाए। यह गुड़ाई आप कौशल्य की सहायता से या बैलों व त्रिफाड़ी की सहायता से भी आप कर सकते हो। जब फसल दो महीने की हो जाए तो ट्रैक्टर के कल्टीवेटर से भी इसकी गुड़ाई की जा सकती है। हम खरपतवारों का नियंत्रण रासायनिक दवाओं से भी कर सकते हैं। रासायनिक नियंत्रण के लिए बिजाई के तुरंत बाद दो तीन दिन के अंदर पेंडामेलिथियान तीस परसेंट ईसी की डेढ़ लीटर मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से ढाई सौ लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करने से सांठी, धावक मकड़ा आदि खरपतवारों का नियंत्रण अच्छी तरीके से हो जाता है। किसान कपास में खरपतवार की रोकथाम के लिए बिजाई के 40 से 45 दिन बाद पेंडामेलिथियान की डेढ़ लीटर मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से 30 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करके अच्छी सिंचाई कर दे। इससे भी खरपतवार नियंत्रण हो जाते हैं। मानसून आने पर जुलाई अगस्त माह में सांठी, सामक जैसे खरपतवार बहुत ज़्यादा मात्रा में उगते हैं। इन्हें नियंत्रण करने के लिए क्रेमस्कैन या 0.5 प्रतिशत राउंडअप पाँच मिली लीटर प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे पंप के नोजल पर प्रोटेक्टर लगाकर छिड़काव करें ताकि दवाई फसल पर ना पड़े। इससे खरपतवार आसानी से नियंत्रित हो जाते हैं। खरपतवार नाशक दवाओं का छिड़काव करते समय खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी होनी चाहिए तथा दवाई व पानी की सिफारिश की गई मात्रा छिड़काव में प्रयोग करें। छिड़काव शाम के समय ही करें। किसान ध्यान रखें कि टू फोर डी कपास के लिए घातक दवा है, अतः कभी भी उस स्प्रे पंप का प्रयोग किसान न करे जिसमें टू फोर डी का छिड़काव किया गया हो। कपास के लिए अलग से ही स्प्रे पंप का उपयोग करें। कपास की फसल में छिड़काव करने से पहले स्प्रे पंप को अच्छी तरीके से ही धो लेना चाहिए। या ट्राई डुरालिन अड़तालीस ईसी सात सौ अस्सी मिलीलीटर बिजाई से पूर्व मिट्टी पर छिड़काव या 600 लीटर पानी में प्रति हेक्टेयर की दर से फैन नोजल से उपचार करने से फसल प्रारंभिक अवस्था में खरपतवार विहीन रहती है। इनका उपयोग बिजाई से पूर्व मिट्टी पर छिड़काव भली भांति मिलाकर करें। प्रथम सिंचाई के बाद कसौले से एक बार गुड़ाई करना लाभदायक रहता है। यदि फसल में बोई किस्म के अलावा दूसरी किस्म के पौधे दिखाई दे तो उन्हें निराई के समय उखाड़ देना चाहिए, क्योंकि मिश्रित कपास का मूल्य कम मिलता है। इसलिए हमें कपास की फसल में निराई गुड़ाई करना अत्यंत आवश्यक है। इस फसल में निराई गुड़ाई आप देख सकते हो। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर व चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें व अन्य किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।